हलो फ्रेंड्स वेलकम टू दा चैनल माइनम इस मॉनिका फ्रेंड्स आज हम लोग करने वाले हैं प्यरिटन एज की पॉइट्री के बारे में इससे पहले हम लोग एलिजाबेथन एज कवर कर चुके हैं और उससे पहले चौसर की एज भी तो अगर आपने वो वीडियो नहीं जो उस टाइम पे जितने भी प्लेड्स हुए उन्होंने बेसिकली रिलीजिन पे और गाट की तरफ डिवोशन पे फोकस किया जो प्यरिटन एज की पॉइट्री थी उसमें जितने भी प्लेड्स थे उनको बेसिकली थी कैटेग्री में डिवाइड किया जाता है फस्ट सेकेंड मेटाफिजिकल थिर्ड के वेलियर पॉइट्री आगे हम लोग देख लेते हैं यहां लोग पड़ चुके हैं मेटाफिजिकल पॉइट्य थे और स्पेंसीरियं थे अभी हम लोग देख लेते हैं कि जो प्यारिटन एज थी उसमें उसके फीचर्स क्या थे किस वो उन्होंने झिच्च के खिलाफ एक आंधोलन्ट छेड दिया था. मतलब उन्होंने जो चबिच्च की जिती पावर्स थी सब के उपर एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया था. जैसे हेरार्की होती है. जैसे पुजारी है उनका बेटा पुजारी ही बनेगा. और पुजारी के बाद उनका ही बेटा पुजारी बनेगा और यह हिरार्गी है कि उनकी कोई सी family member को ही उस गदी पर बठाया जाएगा कोई और यह कारे नहीं ले सकता तो जो चर्च के लोग थे उनकी authority थी चर्च के उपर उसकी teachings के उपर तो कुछ लोगों ने यह question mark उठाया तो प्यर्टन लोग थे जिन्होंने ऐसा किया अब हम लोग आगे देख लेते हैं English Civil War यह उसी दोरान का time period था जब English Civil War भी start हो चुके थे यह time तर 1642 से लेकर 1651 का Britain में हमेशा से ही दो powers का राज रहा है first of all parliament और second royal जो राजे महराजा और जो king है तो हमेशा से ही वहाँ पे king चुना जाता है और parliament भी होती parliament basically represent करती है वहाँ की आम जंता को क्योंकि parliament में आम जंता के लोगों को ही चुन के भेजा जाता है तो यह time वो time धाजब 1642 में Charles 1 king बने अब Charles 1 king बने तो इसके बाद Charles ने Spain के साथ एक युद की शुरुआत कर दी युद छेर दिया अब युद को आगे बढ़ाने के लिए money की जरूँत थी पैसे की जरूँत थी Charles 1 ने बहुत सारी heavy taxes लगाना शुरू कर दिया पब्लिक क्यों पर अब इससे पब्लिक पूरी परिशान हो गई अब पब्लिक के पास पैसा कहा से आएगा उस time पे सूखा पड़ा हुआ था जो तो आम जनता पीजन्ट जो लोग थे किसान लोगों के पास भी पैसा नहीं था उन्होंने पार्लियमेंट से जाकर रिक्विस्ट किया पार्लियमेंट ने भी किंग से रिक्विस्ट किया कि आप ऐसा मत किजे इन लोगों के पास अल्रेडी पैसा नहीं है तो आप इनके उपर heavy duty taxes मत लगाईए पर किंग नहीं माने उस टाइम पे पार्लियमेंट का कंट्रोल नहीं था किंग के उपर ये बाद की बाते हैं जब पार्लियमेंट ने किंग के उपर कंट्रोल करना शुरू किया ये glorious revolution आया था 1688 में उसके बाद पार्लियमेंट का किंग के उपर कंट्रोल हो गया था तो इसके बाद में फाइनली पार्लियामेंट की जीत हुई चार्ल्स वन को फांसी चड़ा दिया गया, एक्जिक्यूट कर दिया गया और जो चार्ल्स टूट था, उनका लड़का, उनका सन था, वो वहां से भाग गया फ्रांस में तो ये सिविल वार का एक ओवर्वियू मैंने आपको दे दिया कि सिविल वार में एक्शली हुआ क्या था अब हम आगे देख लेते हैं, ये पहली बार ऐसा टाइम पिरिड आया था पूरे ब्रिटेन में के पूरे इंग्लेंड में कॉमन वेल्थ आ गया था, ये फर्स टाइम हुआ था ऐसा ये डवलु एच हर्सन के कुछ कमेंट है पिरिड न के बारे में, जो पिरिड लोग थे उनके बहुत स्थीर्ट रूल्स है लाइफ के बारे में तो ये डवलु एच हर्सन की स्टेट्मेंट भी इंप्टरेंट है जो struggle की intensity थी जितनी भी ज्यादा high थी उसी ने puritan's को बहुत निरोर hard बना दिया था अब देख लेते हैं puritan age में literature किस type का लिखा गया according to Richard Green जो literature लिखा गया वो basically Bible book पे based था जैसा कि हम लोग पहले discussion कर चुके हैं एक overall view ले चुके हैं हम कि puritan age थी total God के लिए devotion की age थी और God के लिए total devotion था इस age में जो puritan लोग थे वो जो थीएटर में activity होती है जो immoral चीज़े होती है जो God's will rate नहीं करती जिसमें उनको कुछ sexuality कुछ गलत चीज़ा देखने को मिलती है उनको वो लोग खतम करते थे हाम पहुँचाते थे इसलिए puritan's ने globe theater को demolish कर दिया था 1644 की बात है ये जो milton है वो puritan age के बहुत ही greatest representative माने जाते हैं आगे हम लोग देखते हैं अब elizabethan age से comparison है क्योंकि elizabethan age से इसलिए comparison है क्योंकि puritan age के जिस्ट पहले वाली एच अलीड़ी इसलिए अलीजबेटन एज थी वो फुल ओफ यूथ थी जबकि जो puritan age है वो sadness और pessimism की एज है और जो elizabethan age थी वो एकदम फुल ओफ रोमेंस थी रोमेंटिक फ्लेवर उसमें देखने को मिलता था पर जो puritan age है वो lake of romance है जैसे elizabethan poetry में आपने देखा Shakespeare ने बहुत ही romantic poems लिखी पर जो puritan age थी वो उसमें रोमेंस नहीं था कहीं भी जो कुछ done ने, john done ने कुछ love poems लिखी उनमें भी बहुत जदा आपको intellectual spirit देखने को मिलता है like love poems भी उनकी metaphysical थी like उसमें भी direct love नहीं दिखा रखा था उसमें भी intellectual love दिखा रखा था poetry कैती थी puritan age की हम लोग discussion कर चुके हैं पहले वो total focus थी devotion to God क्लासिफिकेशन देख रहते हैं poets का जो प्रटन age के poets थे उनका classification spencerian के वेलियर metaphysical poets चलिए हम लोग पढ़ती है spencerian poets के बारे में spencerian poets के नाम दिए गए है गाइल्स फ्लेचर विलियम ब्राउने जार्ज विदर spencerian stenja होता क्या है उसके बारे में description दिया हुए है eight iambic pentameter lines होती है यह आप पढ़ लीजिए spencerian stenja के features दिये हुए है अभी किस ने invent किया था जाहिर सी बात है spencerian नाम है तो admin spencer ने इसे इंवेंट किया था अपनी जो पोयम है fairy queen में इस में first time fairy queen में जो spencer है वो spencerian stenja लेकर आये थे अब उस time पे तो spencerian stenja काफी अच्छे तरीके से हद से use हो रहा था पर यह जो था 17th century और 18th century में एकदम से कम हो चुका था इसके बाद दुबारा से फिर 19th century में spencerian stenja को फिर से romantic poets ने use किया जैसे बाइरन ने अपने child herald pilgrimage में यूज किया, kids ने the eve of St. Egan's में यूज किया और शैले पीबी शैले ने addon ace में यूज किया तो जो spencerian stenja था वो 17th और 18th century में यूज होना बंद हो चुका था पर 19th century में फिर से इन लोगों ने दुबारा से उसको यूज किया अब हम लोग देख लेते हैं points के बारे में Phineas Fletcher birth और education दी गई है educational qualification earliest work था Soros Joy इनका best known poem जो मानी जाती है वो है the purple island allegorical description है man का allegory मैंने आपको बताया था जब direct किसी चीज का किसी चीज से comparison ना करके डारेक्ट किसी चीज का comparison किया जाता है डारेक्टली ना बताके उसको comparison कि तुरू किसी चीज को describe किया जाता है उसे allegorical कहते हैं पोएम के बारे में बताया गया है और यह dedicate की गई थी एडवर्ड बैनलोस को नेक्स पॉइट हम लोग देख लेते हैं गाइल्स फ्लेचर एडुकेशनल क्वालिफिकेशन और बर्थ दिया गया है लोट्रेरी करियर एड़ोक्स देख लेते हैं ट्राइम इन हेवन एंड अर्थ ओवर एंज आफ्टर डेथ यह फोर पार्ट्स में डिवाइड़ है फोर पार्ट्स किस चीज़ को रिप्रिजेंट कर लेते हैं आप देख लिए नेक्स हम लोग करते हैं जॉर्ज विदर इन्होंने अपनी ग्रेजुइशन कंप्लीट किये भिना ही उनिवस्टी छोड़ दी थी ऐसे बहुत सारे पॉइट्स हैं इसका ग्रुप भी क्वेशन के रूप में आ सकता है कि कौन-कौन से ऐसे पॉइट्स है जिनोंने या कौन-कौन से प्लेइट्स है जिनोंने ऑक्सफोर्ड शोड़ दिया था विदाउट डिग्री विदाउट टेकिंग डिग्री आगे हम लोग विदर के वॉक्स देख लेते हैं इसमें लॉर्ड चांसलर को अटैक किया गया था कितिसाइस किया गया था एक पैस्टारल एकोलोग पी इन्होंने पब्लिश किया थे शैफ़र्स हंटिंग नेक्स्ट वस हिस हीम्स और सॉंग्स अफ चर्च हीम्स मतलब भजन होता है विल्यम ब्रावने नेक्स्ट राइटर है विल्यम ब्रावने वर्क्स देख लेते हैं बिटैनियास प्राव पैस्टोरल्स बिटैनियास पैस्टोर्स टू पैस्टोर्स थ्री शेफर्स पाइप ये हिरोइक कप्लेट्स में लिखा गया था कर लेंगे तो फिर हम लोग एक एक जो फेमस उनकी जो भी है एक है दो है जो भी है हम उनके फेमस प्लेज जो हैं उनको डीपली करेंगे अभी हम लोग किसी भी एज के बारे में एक बेसिक ओवर्विव ले रहे हैं और उस एज में जो जो राइटर्स हुए जो जो वहां की conditions थी उसके बारे में एक view ले रहे हैं वर उसके बाद हम लोग detail में करेंगी इसे next is William Drummond अगर आपको और detail में पढ़ना वीडियो को stop करके read कर सकते हैं एक्सेलेंट मेजेस्टी 16-17 में publish हुआ था heroic couplets में लिखा गया था तो यह complete होगे हमारे किवेलियर poets sorry Spencerian poets अभी तक हमने complete किया Spencerian poets अभी हम लोग करने जा रहे हैं किवेलियर poets हमने Charles One के बारे में पढ़ा जो Charles One King थे उनको support करने के लिए कुछ points उनके court में गठा हुए उनको किवेलियर poets बोला जाता है किवेलियर बोला जाता है क्योंकि वो Charles One को support कर रहे थे किवेलियर poets डाइरेक्ट लेंग्विज यूज करते थे मुनीब आयोब ने किवेलियर poets के बारे में कहा है किवेलियर poets ने जो life थी उसके lighter side को दिखाया है hope को दिखाया है passion को दिखाया है happiness को दिखाया है जो इस टाइम पर किवेलियर poets ने थीम बेसिकली यूज कि अपनी poetry में वो theme of honor था theme of happiness था जो poetry की वेलियर poets ने यूज की उसका basic aim लोगों को entertain करना था ना कि उनको provoke करना था क्योंकि लोग भढ़के तो already हुए थे Charles One की वज़े से उनका काम था लोगों को entertain करना ना कि उनको provoke करना मतलब उनको और भढ़काना अब की वेलियर poets में नाम आता है रॉबर्ट हैरिक का रॉबर्ट हैरिक के बारे में details है रॉबर्ट हैरिक Ben Johnson के शिश्य बन गए थे इनका famous work है Speridus 1648 में publish हुआ इन्होंने religious poems भी publish की जिनका title था Novel Numbers नेक्स्ट रॉइटर हम लोग नेक्स्ट पोईट देख लेते हैं थॉमस्स क्रूव इनकी फेमुस पोईंधी थे 2 sex M एक फेमस पोएम थी टू पैंशरस्ट और दा हेर इनकी जो बेस्ट पोएम मानी जाती है वो अर रैप्चर मानी जाती है थॉमस केरियो के बाद हम लोग देख लेते हैं जॉन सकलिंग प्रोजवक था अकाउंट ओफ रिलीजिन बाइ रीजन यह इन्हों ने डेडिकेट किया था एड़वर्स सेक्विल को एक प्ले भी लिखा एगलॉरा जो पब्लिश हुआ था 1638 में नेक्स पोएट हम लोग देख लेते हैं रिचर्ड लवलेस लवलेस रोट एक कॉमेडी देश्कॉलर्स और एक ट्रेज़डी भी लिखी इसने देशोल्जर्स लवलेस ने चार्ल्स वन का साथ दिया और जब जो भी इनका प्लान था सब कुछ फेलियर हो जाने के बाद चार्ल्स वन के काफ़ी टाइम तक लवलेस को जेल में रहना पड़ा अब पॉइट इनसान है जेल में भी खाली नहीं बैठे हैं दूरिंग दे टाइम इन प्रिजन लवलेस ने क्या क्या क्लेक्ट किया सारी जितनी भी उनकी ओकेजनल पोइम्स थी और उनको क्लेक्ट करके उनको 1649 में लुकैस्टा के नाम से पब्लिश करवा दिया चलिए नेक्स हम लोग पढ़ लेते हैं सब तक किवेलियर पोइट्स पढ़ा है अभी हम लोग मेटाफिजीकल पोइट्स पढ़ लेते हैं यह मेटाफिजिकल वर्ड था यह उत जिन लोगों के सबसे पहले जॉन ड्राइडन ने यह वर्ड यूज किया था जो टाउम था मेटाफिजिकल मेटाफिजिक जॉन ड्राइडन ने डन के लिए जॉन डन के लिए यूज किया था इन अपनी एक अपने एक वर्क में यूज किया था इन डिस्कॉर्स कंसर्निंग स्टायर राइडन ने दन के बारे में एक statement दिया था that DUN affects the metaphysical, metaphysics जो डन ने ये term यूज किया था ये जो बॉडन के लिए यूज किया था इसके बाद में Johnson ने भी Samuel Johnson ने भी इसी प्रथा को आगे बढ़ाते हुए दुबारा से फिर ये वर्ड यूज के the life of the poets Samuel Johnson ने the life of the poets में जो biography लिखी है उसमें Samuel Johnson ने state किया कि 17th century में जो एक विशेश तरह के special type के जो writers हुए हैं उनको metaphysical poets बोला हलाकि ये जो metaphysical word था ये कोई positive sense में नहीं बोला गया था ड्राइडन ने और Johnson ने दोनों ने ये word metaphysical यूज किया था एक negative sense के रूप में इन poets के लिए जैसे लेक points यूज किया गया था है न वर्ड्स वर्थ सावदे कॉलरिज के लिए लेक points यूज किया गया था यूज किया था इसी तरह से metaphysical word Johnson और ड्राइडन ने negative sense में यूज किया था Johnson ने कहा कि एक combination होता है dissimilar images का अपनी एक poem A Valediction Forbidding Morning में ड्राइडन ने ऐसा कहा है इसके बाद तो बहुत से writers ने metaphysical word यूज किया जैसे T.S. Eliot ने एक critical ऐसे लिखा उसका नाम ही the metaphysical points दिया जो done थे उनको Victorian points Tennyson और Browning के साथ में compare करते हुए sorry T.S. Eliot ने T.S. Eliot ने Dunn को compare किया John Dunn को compare किया Victorian poets Tennyson और Browning के साथ और कहा Tennyson and Browning are poets and they think but they do not feel their thought as immediately as the order of a rose यह हमने पहले पढ़ा कि बहुत से metaphysical famous poets दो थे जॉन डन जॉश Herbert Richard Crasio Henry Wogan and Andrew Marvel अब हम लोग देख लेते हैं जॉन डन के बारे में जॉन डन के बारे में कुछ पर्सनल डिस्कृप्शन दिया हुआ है पर्सनल डिस्कृप्शन भी पढ़ना चाहिए इससे आपको किसी भी पॉयट के सथ फैमिलियर होने का मुका मिलता है और आपको वो चीज़ें ज़्यादा अच्छ से याद हो जाती है जिनसे आप कोई पर्सनल लाइफ ही नहीं थी यह लोग सिर्फ पोईटरी लिखते रहते थे इनकी पर्सनल लाइफ भी थी जो आपको जानके बहुत एक्साइटिंग लगेगी तो आप उसके बारे में पढ़ना जॉन डन ने डिवाइन पोएम्स लिखी आपने अपने चीफ पाटर्न को डेडिकेट की मिस एम्प सर रोबर्ट डरे टू एन्टी कैथलिक पोएम्स पी लिखी स्यूटो मार्टियर जीसस कोरा ने डन की पोएट्री को थ्री में गृप्स में डिवाइड किया है यह इस ट्रीयर और क्लिकली अटी पेटरार्कन लव यह अटी पेटरार्कन लव पोएम्स सेकेंड सिंसेयर और थर्ड डिवोशनल लास्ट सर्मन तरहां डेट्स ट्यूल और कॉंसलेशन टू दे सोल तन की फेमर्स पोएम्स की लिस्ट दी गई है आप एक बार देखीशेगा वेल डिक्षिन फॉर्बेडिंग मॉर्णिंग पोएम्स पूरी दी गई है समरी बताई गई है वेल डिक्षिन फॉर्बेडिंग मॉर्णिंग की नेक्स हम लोग देख लेते हैं जॉर्ज हरबर्ट के बारे में लिट्रेडी करियर और वर्क्स टेम्पल अप्रेस्ट टेम्पल अप्रेस्ट टेम्पल एफ्लिकेशन पोएम्स दी गई है पोएम अगर आपको पूरी रिड़ाउट करनी है तो वीडियो को स्टाप करके रिड़ाउट कर लीजिए पोएम की समरी दी गई है नेक्स देख लेते हैं रिचर्ड क्रेश्चों के बारे में अपने ग्रेजुएशन के टाइम पे ही क्रेश्चों ने पब्लिश करवाया था एपिग्रेमेंटम सेक्रम लिबर एक बुक है सेक्रेड एपिग्रेम्स की इंगलेंड वोज नॉट असेफ एवन फोर क्याथलिक्स लाइक क्रेश्चों एंड दे सिविल वोर अल्टर इस लाइफ जो क्याथलिक्स है उनके लिए इंगलेंड कोई सेफ जगे नहीं थी इसलिए क्रेश्चों फ्रांस भाग गए क्रेश्चों की जो मेजर पोईट्री है वो देखने को मिलती है स्टेप्स इन दे टेंपल इन 1646 में क्रेश्चों की मेजर वोर्क्स की लिए स्टी गई है हैं रचेश्चों की जोगाच्ण है है फेह वोगी अटांस परेश्चों की लुक्रिण हुचोंosse बेच्चोंस प्राप्स्ट की भागाच्चों की टेखिश्चोंकी नहीं थी कर दो कि नग्यद कर रिर विड कि दो आर री जिन एंग स्थरी अलिड कि अलीक्टी टिर्ट थे विल्द जो लग्यद। वोगन रिफर्टो जॉर्ज हर्बर्ट एस ब्लेस्ट मैन हूस होली लाइफ एंड वोस गेंड मैनी पायस कनवर्ट्स मेजर वर्क्स देख लेते हैं यह दर रिजीट की समरी दी गई है वोगन चंकलूड करते हैं रिजीट को कहते हुए कि that whereas many people prefer to think in terms of progress looking forward to the future he prefers to look back to his earlier time when he was in touch with heaven and glimpsed the eternity of the afterlife. Next poet हम लोग देख रहते हैं Andrew Marvell His poem Upon a Plantain House Marvell एक बहुत ही अच्छे वेलनौन पॉल्टीशन भी थे क्रॉम्वेल के शासनकाल में इन्होंने गवर्मेंट जॉब किया हुआ है जब क्रॉम्वेल की डेथ होगी तो ट्रिब्यूट भी दिया था अपने एक फेमस ओड के थूँ एन होरेशीन ओड अपोन क्रॉम्वेल सुर्टन फॉम आर्लेंट और 16 अगर 1678 में मार्वल की डेथ होगी थी मार्वल की कुछ फेमस पोएम्स के नाम दिये गए हैं आप लोग एक बार देख लीजेगा के टेगरी वाइस डिवाइड किया गया है ना इनको लव पोएम्स पॉलिटिकल पोएम्स टो इस कोई मिस्ट्रिस ये जो अपनी मिस्ट्रिस के बारे में फील करता है मन ही मन मे तो ये इसकी फीलिंग्स बताइगी है सारे तो कोई मिस्ट्रिस की समरी दी गई है क्लासिकल सड़ेक्शन पोएम्स है बाकी Puritan Poets देख लेते हैं हम लोग बाकी भी Puritan Age में बहुत famous poets हुए उनके बारे में देख लेते हैं John Milton स्टडी दे रखी है John Milton की Milton की दोस्ती हो गई थी Edward King से जिसके बाद में उन्होंने अपनी जो पोएम है Less It Is डेडिकेट की थी Edward King को Less It Is के बाद में कुछ टेटेल्स दी गई हैं कुछ पॉइंट्स हैं यह पैस्टोरल एलिगी थी Collection है एलिगी इसका यह जो डेडिकेट की थी Edward King को डेडिकेट की थी उनकी मेमरी में उनकी याद में लिखी थी जो कि स्कूल टाइम से ही फेंट्स थे King की डूबने से डेथ हो गई थी उसके बाद में ही लिखी गई थी जो यह नाम था लेसिडिस वो कहां से लिया गया था Theocritus Idils से लिया गया था जहांपे लेसिडिस एक पोएट थे पोएम है जो six sections में है पोएम की शुरुआत होती है Milton एक देवी की पूजा करें इन्वोक करें उनकी अराधना करें लेसिडिस पोएम है वो आएमबिक पेंटामीटर में लिखी गई है इसके बाद फेमस फेमस एक वर्क है मिल्टन का Paradise Lost लिटरेचर के स्टुडेंट अनन नहीं होंगे बिल्कुल भी इस वर्क से इस पोएम का थीम है Justifying the Waste of God to Man Book One की समरी दीगए है ट्वेल बुक सेंस में यह हम लोग बहुत डिटील में करेंगे नेक्स राइटर देख लेते हैं अब राम कॉले पॉसल डिटील्स और लिटररी करियर इंबॉक्स अब राम कॉले की जो पोएटिक कलेक्शन था दे मिस्ट्रेस वो अनफिनिश था एक स्टेज कॉमेडी लिखी गाजियन और एक पंप्लेट पब्लिश करवाया अद्वांसमेंट औफ एक्स्पेरिमेंटल फिलोसफी कोले की डेथ हुई उसके बाद में 1667 में उनको इस मिस्टर एवी में बड़ किया गया ये थी प्यरटन एज प्यरटन एज हमने आज प्यरटन एज को पूरा डिस्कृप्शन लिया जो एलिजाबेंटन एज के बाद आई थी किस टाइब की इसमें चार्ल्स वन किंग हुए और जो उनके साथ सिविल वार था हमने पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन एक ले लिया हमें पता लगया भी पुरुटन एज किस टाइब की एज थी उसमें किस टाइब के काम हुए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट एज करेंगे पुरुटन एज आपकी यहाँ पर कम्प्लीच होती है फेमस राइटर्स ओल्मॉस हमने ले लिये हैं जो आपके नेट के पॉइंट ऑफ यू से इंपॉटन है इसके बाद हम लोग नेक्स्ट एज करेंगे अपने नेक्स्ट कीजिए, stay healthy, stay fit, thank you so much